नमस्कार, आप सभी का स्वागत है एक विशेष एपिसोड में। आप सभी देख पा रहे होंगे इतिहास की सच्ची घटनाओं पर आधारित मैं यानी आपका प्यारा अंकित सर लेकर आ रहा हूं आपके लिए एक 10 मिनट जैसा ही कार्यक्रम, जिसमें आप किसी एक ऐसे अनजाने और ऐतिहासिक टॉपिक पर साथियों हमारे साथ अपने और हमारे विचार देखेंगे कि आखिरकार कितना आप सभी लोग इस टॉपिक से समझ पाते हैं। तो शुरुआत करते हैं। आज का साथियों पहला टॉपिक है कि ऐसी कौन सी घटना थी जिस कारण से मुगल समुद्र से डरते थे। वो कभी भी समुद्र किनारे नहीं बसे, ना तो उन्होंने कोई भी ऐसी राजधानी या क्षेत्र समुद्र के किनारे बसाया जो कि साथियों उन्हें बिल्कुल डराता रहा हो। आखिर ऐसी कौन सी घटना थी जिस कारण से मुगल समुद्रों से बहुत डरते थे? तो आज उस टॉपिक पर डिस्कस करते हैं और ये टॉपिक ऐसा है जो शायद आपने इसके पहले कभी शायद नहीं सुना होगा। तो शुरुआत करते हैं। क्यों था आखिर Muglo Ko समुद्रों का डर? बाबर से लेकर जफर तक भारत के इतिहास में मुगल सल्तनत का परचम लहराता रहा। आप सभी जानते हैं 21 अप्रैल 1526 को जब साथियों पानीपत का पहला युद्ध हुआ तो उसमें हमारे देश में मुगल सत्ता जो थी वो साथियों स्थापित हो गई। तो 1526 से लेकर के साथियों हमारे देश में अठारह सौ सत्तावन तक मुगल जो है वो बने रहे। जफर जो है वो अंतिम शासक था, लेकिन किसी भी साथियों शासक ने समुद्र किनारे अपना क्षेत्र नहीं बसाया। उसके पीछे के कुछ कारण हैं, इनको आप समझिएगा। समुद्र के किनारे वाले शहरों से क्यों दूर रहते थे मुगल? साथियों ये माना जाता है कि मुगल जहां से आए वो क्षेत्र ऐसा था, वैसे बाबर जो है उसके पिता उम्र शेख मिर्जा उज्बेकिस्तान के थे, जहां पर समुद्र का कोई नामो निशान नहीं था। साथियों इस वजह से समुद्रों से इनको एक तरीके से पहले से कोई जानकारी या रुचि नहीं रही। जब बाबर ने भारत की यात्रा करी तो उत्तर भारत के क्षेत्रों को उसने जीतना शुरू किया। 15 साथियों 19 में 1519 में उसने भारत पर जब सफल आक्रमण करना शुरू किया और भारत में जब पानीपत का युद्ध भी जीता तो उसे समुद्र का कोई ज्ञान नहीं रहा। भारत के उत्तरी भाग तक ही बाबर सिमट कर रह गया, अतः उसे समुद्र देखने का मौका ही नहीं मिला। दक्षिण भारत में उसने साथियों आक्रमण करने की चेष्टा भी नहीं करी। गुजरात जैसे क्षेत्रों पर उसका कोई मनोबल बढ़ा नहीं कि वो आगे बढ़े। तो इस वजह से साथियों सागर से समुद्र से बाबर का भी कोई नाता नहीं रहा। इतिहासकार कहते हैं कि बाबर भी समुद्रों से इसलिए डरता था क्योंकि साथियों इस्लामिक मान्यताओं के अनुसार समुद्री जो क्षेत्र होता है वो एक तरीके से लिए शुभ नहीं माना जाता है। उस पर अधिकार करके अगर कोई राज करता है तो ज्यादा दिन तक वो जीवित या सत्ता नहीं संभाल पाता है, ऐसी एक किंवदंती है। तो मुगलों में बाबर जो है इस डर के कारण सत्ता को साथियों समुद्री तट तक नहीं फैला पाया और दूसरा कारण यह भी था समय साथियों उसके पास कम रहा।
शासक बनते ही साथियों उसने भारत पर उत्तरी क्षेत्रों पर ही कब्जा किया। इसके बाद धीरे धीरे सल्तनत बढ़ती चली गई। मुगल समुद्र से दूर रहते थे और उसका सबसे बड़ा रीजन था कि साथियों भारत की और या विश्व में जहां भी मुगलों ने साथियों अपना अधिकार जमाया वो क्षेत्र समुद्रों से दूर थे। और दूसरा मैंने आपको कारण बताया कि ऐसी किंवदंतियां हैं कि इन लोगों को समुद्रों से डर लगता था। बदलती रही भारत की राजधानियां। मुगल सम्राट अकबर ने साथियों फतेहपुर सीकरी को अपनी राजधानी बनाया, लेकिन उसने भी साथियों दक्षिण भारत को जीतने के बाद भी कभी भी दक्षिण भारतीय तट की कोई राजधानी बनाने की चेष्टा नहीं करी। उसने राजधानी चेंज करके फतेहपुर सीकरी बनाया जहां पर जल की कमी थी, फिर भी राजधानी लेकर गया और आखिरकार जल की कमी के कारण राजधानी वापस भी उसे लेकर आनी पड़ी। तो यह एक बड़ा प्रमुख कारण था। आप जानते हैं सम्राट अकबर ने फतेहपुर सीकरी को राजधानी बनाया तो शाहजहां ने आगरा दिल्ली को अपनी साथियों प्रमुख रूप से राजधानियों में कन्वर्ट किया था। आप सभी जानते हैं, लेकिन साथियों कभी भी समुद्र तटीय इलाकों में ये नहीं गए, जबकि ऐसा नहीं था। दक्षिण भारत पर भी अकबर ने तो पूरा अहमदनगर साथियों हर क्षेत्र अकबर के अधिकार में था दक्षिण का लगभग, लेकिन फिर भी राजधानी दक्षिण नहीं लेकर गए। उसके पीछे का कारण मैंने आपको बताया कि ये किंवदंतियां जो कि साथियों बादशाह लोग भी बहुत मानते थे। आगे आप चलेंगे तो क्या था मुगलों को पानी से परहेज, ऐसा क्या था क्या? तो ये अकबर के सामने की इस समय की एक घटना है। ऐसा कहते हैं कि अकबर एक बार अपने दरबार में ईरान के शाह के दूत के साथ डिस्कस कर रहा था, रानी राजनीतिक विचार विमर्श कर रहा था। कहते हैं ईरान के शाह ने एक मैसेज भिजवाया था कि मतलब अगले आने वाले कुछ दिनों तक पृथ्वी पर पानी का संकट रहेगा, तो इस वजह से अकबर ने साथियों पानी छूना ही बंद कर दिया था। सॉरी बच्चों, कहते हैं कुछ दिनों तक छूना ही पानी बंद कर दिया। आगे चल करके साथियों इतिहासकारों ने इस घटना को उल्लिखित भी किया और उन्होंने कहा कि मुगल बादशाह के शरीर से बदबू भी आने लगी थी इसी वजह से, क्योंकि पानी वो यूज ही नहीं करता था, सिर्फ पीने के लिए यूज करता था। आप सभी ध्यान रखना। तो मुगलों में साथियों ये समस्या आ गई थी। हालांकि मुगलों को पानी से परहेज नहीं था, पानी तो सभी की जरूरत है। वास्तव में वे नदी के किनारे ही बसते थे, जैसे दिल्ली आगरा दोनों नदी के किनारे हैं, दिल्ली यमुना के किनारे और आगरा आप जानते हैं यमुना के किनारे। इन दोनों नदियों के किनारे उन्होंने अपने बड़े-बड़े भवनों का निर्माण कराया, जैसे ताजमहल, लाल किला। ये सारे साथियों इनकी ही दूरदर्शिता का परिणाम था। नदी किनारे सपना था साथियों इनको बसने का, साथियों एक तरीके से बहुत अच्छा लगता था नदी के किनारे बसना, तो नदी के किनारे बस जाया करते थे। लेकिन ये कभी भी साथियों समुद्र के किनारे या समुद्री तटों के किनारे नहीं गए।
ये साथियों किंवदंतियां जो थी वो मुगलों को हमेशा से एक तरीके से शासकों के रूप में हो या जनता के रूप में हो हमेशा से कमजोर करती रही। अकबर ने साथियों ऐसा मान्यता है कि अकबर ने तुलादान परंपरा शुरू करी थी। अकबर कहता था कि अगर मुझे जल आग से बचना है तो मुझे अपने शरीर के वजन के बराबर धन हर साल दान करना पड़ेगा। तो अकबर जिस दिन उसका जन्म दिवस होता था अपने शरीर के वजन के बराबर तुला दान किया करता था, मतलब गरीबों में दान किया करता था, जिससे उसे आग और जल का दोष जो है वो ना लगे, अर्थात वो पानी और आग से ना मरे। ये उसकी साथियों एक तरीके से मान्यता थी। तो इस प्रकार से जो किंवदंतियां हैं जो मुगल बादशाहों के साथ साथियों आपको देखने को मिलेंगी तो बहुत कॉमन है। पहला बादशाह था साथियों आपको देख रहा होगा बाबर, 1526 से 1630 तक बाबर बादशाह रहा। कहते हैं भारत के पहले मुगल सम्राट बाबर ने पंजाब के रास्ते भारत में प्रवेश किया था और उत्तर दिशा के आसपास अपना साम्राज्य बढ़ाना शुरू कर दिया था। लेकिन दक्षिण भारत की तरफ उसका चाहे साथियों आप देखो कृष्णदेवराय दक्षिण भारत में विजयनगर के राजा हुआ करते थे। उसने कहा दक्षिण भारत में सबसे शक्तिशाली राजा विजयनगर का सम्राट कृष्णदेवराय है। साथियों कोई भी कह नहीं सकता, इतिहासकार कहते हैं उस समय सबसे शक्तिशाली राणा सांगा थे जो मेवाड़ के क्षेत्र के राजा हुआ करते थे, जिनको बाबर ने साथियों 1527 में खानवा या कनवा के युद्ध में पराजित कर दिया था और इसके बाद भी वो समुद्र तट को नहीं देख पाया। साथियों हुमायूं ने भी ऐसा समुद्र तट नहीं देखा। अकबर ने गुजरात विजय के समय पहली बार समुद्र को देखा था। तो मुगल बादशाहों में तीसरा मुगल बादशाह अकबर है जो साथियों गुजरात विजय के समय पहली बार समुद्र के तट को साथियों देखने जाता है, मतलब समुद्र के तट को देखता है। तो इस तरीके से आपको याद रखना है। साम्राज्य बढ़ाना शुरू किया इन्होंने, कैसे साम्राज्य बढ़ाया एक बार ध्यान से देखिएगा। अब जहां से साम्राज्य बढ़ाना शुरू किया उसी जगह पर साथियों ये बसने लगे। इसके अलावा समुद्री एरिया देश के किनारे हैं, यदि वे किनारे पर रहते तो उन्हें एक जगह से दूसरी जगह जाने में दिक्कत होती थी। इतिहासकार कहते थे कि समुद्र के किनारे अगर कोई भी बसता है तो एक तरफ का रास्ता बंद हो जाता है और एक ही तरफ स्थल मार्ग खुला रहता है। समुद्र में आप कूद नहीं सकते हो अगर आक्रमणकारी आ जाए। तो ऐसे में जो भी रास्ता गद्दी पर बैठता था, जो भी साथियों शासक गद्दी पर बैठता था, मुगलों में वो समुद्र से सदैव दूर रहता था। ये साथियों प्राचीन परंपराएं, जैसे आपके समय में परंपरा नहीं है कि पिताजी ये करते थे तो हम भी वैसा ही करेंगे, परंपराओं से बंधा हुआ ये भारत, मुगलों के लिए भी ये एक परंपरावादी चीजें बनाकर चला गया था। तो इस तरीके से साथियों इन्होंने ये साथियों किया था।
इसके बाद आगे चलेंगे तो दक्षिण राज्यों में क्यों नहीं बसे मुगल, इसके पीछे का कारण आप ध्यान से देखेंगे। वे महाराष्ट्र, गोवा या दक्षिण भारत के उन राज्यों की तरह नहीं गए, तरफ नहीं गए जो समुद्र के किनारे बसे थे। हालांकि गुजरात के समुद्री तट पर अपना आधिपत्य बनाए रखा, जो कि साथियों ये अकबर की देन थी। अकबर ने ही पहली बार गुजरात पर साथियों एक तरीके से खड़े होकर समुद्र देखा था। गुजरात विजय अकबर ने ही 1571 और 72 के वर्ष में साथियों की थी, जिसमें रहीम दास को सेनापति बनाकर भेजा गया था। तो ये साथियों मुगलों का एक प्लान था, चाहते तो वो महाराष्ट्र में साथियों जीतकर, गोवा में जीतकर अपने आप को कभी ना कभी तो जाते, लेकिन इन्होंने दक्षिण भारत में जाना उचित नहीं समझा। तो ये साथियों इनकी एक बहुत बड़ी साथियों एक तरीके से न्यूनता देखी जाती है। तो ये साथियों आपको ध्यान देना है। इसके बाद चारों तरफ बढ़ाना चाहते थे साम्राज्य। मुगल बादशाह अकबर के समय साम्राज्य का तेजी से विस्तार हुआ, ध्यान से समझिएगा। लेकिन आधिपत्य बनाना और साम्राज्य की नींव डालना दोनों अलग-अलग बातें हैं। मुगल दिल्ली आगरा में रहकर ही चारों तरफ फैल सकते थे, ऐसा उनका मानना था। उन्होंने किसी भी कीमत पर समुद्र तटीय क्षेत्रों में जाना उचित नहीं समझा। तो इस तरीके से आपको ये ध्यान रखना है कि दक्षिण भारत में जाकर भी मुगल समुद्र के किनारे अपनी राजधानी या खुद भी कभी नहीं बसे। औरंगजेब अंतिम समय में जाता है तो मराठों से बुरी तरह से मार खाकर तड़पा तड़पा कर साथियों मारा जाता है। तो इस प्रकार से आपको ये याद रखना है, मुगल दक्षिण भारत में तो गए, लेकिन साथियों कभी भी उन्होंने समुद्र किनारे अपनी राजधानी या खुद भी जाकर रात में नहीं रुकते थे। आप ध्यान रखिएगा। तो इतिहास की ये सच्ची घटनाएं जानकर आपको कैसा लगा, ये हमारा पहला सेशन था। इस तरह के वीडियो आपको मिलते रहेंगे, तो सभी लोग इनको जरूर ध्यान रखें। इतिहास की बहुत सारी ऐसी सच्ची घटनाएं होती हैं जो इन वीडियोस के माध्यम से आप देख पाएंगे और समझ पाएंगे। तो सभी लोग कमेंट करके जरूर बताइएगा कि ये वीडियो कैसा लगा और आगे क्या आप ऐसे वीडियो चाहते हैं। Thank you so much. जय हिंद।